Hello everyone, welcome back to your own channel wealth saga trade learner series के इस इंपॉर्टेंट वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है, जिसमें जानेंगे हम लोग कौन से ट्रेड्स हम लोगों ने पिकअप किए, उसके पीछे का रैशनल क्या है, क्या टारगेट्स लगाए गए, क्या स्टॉप लॉसेस थे और उनके पीछे की कंप्लीट लॉजिकल एनालिसिस हम लोग इस इंपॉर्टेंट वीडियो में सीखेंगे। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर हिट करें ताकि आपसे कोई भी इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन मिस ना हो। Let's go. दोस्तों आज के दिन हम लोगों ने एक, आ, एक पुट ऑप्शन बाय किया, ऑप्शन बाइंग करी बैंक निफ्टी की, इसके अलावा चार ट्रेड्स लिए। दोस्तों सबसे पहले तो आपको मार्केट में सुबह देखना होता है कि मार्केट आज कैसी चल रही है, क्या मार्केट आज ट्रेंडिंग है, क्या मार्केट में आज मूवमेंट है। अगर मार्केट में मूवमेंट है, मार्केट ट्रेंडिंग है, तो वो दिन ट्रेडिंग के लिए बहुत आइडियल होता है। उस दिन आपको सॉलिड ट्रेड्स पिकअप करने चाहिए। जो पहला ट्रेड हम लोगों ने पिकअप किया था वो था बैंक निफ्टी का 41,100 का पुट, जिसको कि हम लोग को बाय करना था 320। दोस्तों ये ट्रेड मैं आपके लिए होमवर्क दे रहा हूँ। I want you to open the chart of 41,100 put. ये ट्रेड हम लोगों ने लिया था दस बजकर बारह मिनट पे और उस समय दोस्तों जो प्राइस चल रहा था वो था अप्रॉक्सीमेटली एट 300, 305। मैं आपको बता रहा हूँ ता, ताकि दोस्तों आप लोग ये सिर्फ सुनेंगे तो फिर आपको, आपको समझ में नहीं आएगा। I want you to open the chart and see कि इसके पीछे क्या रैशनल हो सकता है। ये आपके लिए होमवर्क है। हम लोग के जो टारगेट्स थे वो थे 350, 385, 420, 450। ये दोस्तों तब टारगेट्स आते हैं जब मार्केट एक बड़े मोमेंटम में आ, चल रही हो। सो अल्टीमेटली क्या होता, 41,100 का put you know in the money already हो गया था, तो हमारे टारगेट्स तो 350 तो पहले जो टारगेट था 10% का वो तो 15 मिनट्स में ही अचीव हो गया था। सो ओवरऑल काफ़ी बेहतरीन ट्रेड था, उससे अच्छे खासे प्रॉफिट्स बने। ऑलमोस्ट 375 तक के हाइज उसने टच किए within 15-20 minutes. So out of four stock trades, उन चार में से हमारा एक ट्रेड uh, का आज स्टॉप लॉस भी हिट हुआ। स्टॉक का नाम है राइट्स। ऑल्दो स्टॉक ने अच्छा मोमेंटम पिकअप किया, स्टॉक ने एक परसेंट के रिटर्न भी दिए। स्टॉक को 428 पे के ऊपर हम लोगों ने बाय किया था for the targets of 435। Although 435 तो उसने हिट नहीं किया, बट येस 432, 433 जो हमारा एक परसेंट का टारगेट है। दोस्तों जैसा कि आप लोग जानते हैं हमारे टारगेट्स क्या होते हैं, we keep the targets of 5% plus, 5% plus positionally और 5% 10% के जो हमारे टारगेट्स होते हैं जैसा कि आप यू कैन सी हियर। और अगर वो, वो स्टॉक सेम डे 1 से 2% के you know targets को हिट कर देता है, so we tend to book profit the same day, क्योंकि हम लोग इन स्टॉक्स में Investment नहीं कर रहे हैं। जिस स्टॉक में Investment करना होता है उसको हम लोग separately investment point of view से ही लेते हैं। तो trade was picked up at 10:35। Let's see 10:35 पे क्या प्राइस एक्शन चल रहा था। नाउ जैसा कि आप देख पा रहे हैं, RITES is presently in good momentum, अच्छे खासे वॉल्यूम में पार्टिसिपेशन और बाइंग भी हो रही है लास्ट के तकरीबन एक महीने में।
तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये दोस्तों कि स्टॉक में सीरियस पार्टिसिपेशन चल रहा है, स्टॉक अपने नए हाइज लगाता हुआ दिखाई पड़ सकता है। जब दोस्तों हम लोगों ने स्टॉक को पिकअप किया था that time stock was trading somewhere around two four twenty five, four twenty seven और हमारे टारगेट थे फोर थर्टी फाइव के। तो स्टॉक में अगर आप देखें तो almost four hundred thirty three, four thirty three के लेवल्स को स्टॉक ने टच किया, जो कि देखा जाए तो अपने ऑलमोस्ट वन परसेंट के टारगेट्स हैं। लेकिन उसके बाद दोस्तों स्टॉक ने अपने, you know, अपने डाउन साइड को स्टार्ट कर दिया और हम लोगों ने बहुत ही स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस लिया था फोर हंड्रेड एटीन का। अब आपका क्वेश्चन होगा सर फोर हंड्रेड एटीन का ही स्टॉप लॉस आपने क्यों लिया था? क्योंकि उसके बाद देखिए दोस्तों स्टॉक नीचे बहुत तेजी से गिरता चला गया। जिसने भी टाइम से प्रॉफिट को बुक नहीं किया होगा उसके लॉसेस काफ़ी तेजी से वाइडन हो गए होंगे। उसका रीज़न क्या दोस्तों, जो फोर हंड्रेड एटीन था दोस्तों, four hundred eighteen was the level of last day high. So ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्राइस एक्शन पॉइंट था फोर हंड्रेड एटीन। सो फोर हंड्रेड एटीन के लेवल्स टूटते ही, मतलब इनफैक्ट अगर फोर हंड्रेड सेवनटीन पॉइंट फाइव था, लेकिन फोर हंड्रेड एटीन के लेवल्स टूटते ही आपको फ्रेश डाउन साइड काफ़ी शार्पली दिखाई पड़ जाएगी। So that was the reason कि फोर हंड्रेड एटीन को स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस लिया गया था। सेकंड जो ट्रेड था दोस्तों वो था उज्जीवन फाइनेंस, और उसमें हम लोगों ने बाइंग करी थी at the time of eleven six और उसको बाय किया था हम लोगों ने टू सिक्सटी एट के ऊपर for the targets of two eighty five, two ninety, three hundred. मेरे हिसाब से दोस्तों स्टॉक में थ्री हंड्रेड प्लस के लेवल्स जल्दी ही आएंगे। अब इस स्टॉक के चार्ट को स्टडी करेंगे तो फिर आपको समझ में आएगा कि मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ। Friends before I give the analysis, इससे पहले आप लोगों को एक डिस्क्लेमर दे देना चाहता हूं कि इन सभी स्टॉक्स में मेरा पैसा भी इन्वेस्टेड है, so please do your complete research before investing. और ओवरऑल uh, ये जो सीरीज़ है ये आपकी लर्निंग के लिए है, प्लीज़ do not invest, क्योंकि मैंने इन्वेस्ट कर रखा है तो आप लोग बिल्कुल भी इन्वेस्ट ना करें। ना कमिंग तो उज्जीवन चार्ट दोस्तों, ये स्टॉक अगर आप देखें तो दो हज़ार अठारह उन्नीस के समय पर ट्रेड कर रहा था अराउंड फोर हंड्रेड। टू थाउजेंड ट्वेंटी के कोविड के फॉल के पहले दोस्तों ये स्टॉक फोर हंड्रेड के आसपास ट्रेड कर रहा था, लेकिन उसके बाद कोविड आया। कोविड में दोस्तों आपको मालूम है सभी की हालत खस्ता हो रखी थी और इस कदर खस्ता हो रखी थी कि इसका एनपीए बहुत तेज़ी से बढ़ गया, जिसकी वजह से स्टॉक का प्राइस गिरा गिरा और गिरता चला गया और अभी प्रेजेंटली स्टॉक का प्राइस ट्रेड कर रहा था अप्रॉक्सीमेटली एट वन ट्वेंटी फाइव। लेकिन रिसेंटली अगर पिछले तीन चार महीने से देखें तो स्टॉक में एक शार्प रिकवरी दिखाई पड़ रही है, एक राउंडिंग बॉटम पैटर्न फॉर्म हो रहा है जो कि बताता है कि स्टॉक के फंडामेंटल्स में भी स्ट्रॉन्ग चेंज आ रहा है। स्टॉक प्रेजेंटली ट्रेड कर रहा है टू सिक्सटी सेवन के आसपास। हम लोग ने दोस्तों ये स्टॉक पिकअप किया था द टाइम ऑफ इलेवन ज़ीरो सिक्स, तो उस समय क्या प्राइस एक्शन हो रहा था उसको देखते हैं। तो दोस्तों ये है आज का इंट्राडे चार्ट फोर्थ, मतलब ये स्टॉक के जो मूवमेंट है वो यहाँ से स्टार्ट हुआ है। सो इसको हम लोग जरा डीपली स्टडी करते हैं। सो आज मॉर्निंग से ही दोस्तों स्टॉक में एक अच्छा पॉजिटिव मोमेंटम दिखाई पड़ रहा था और स्टॉक एक रेंज में कंसोलिडेट होने लगा।
जब ये स्टॉक कंसोलिडेट होना तो ये बात बिल्कुल फैक्ट है, जैसा कि हम आपको पहले भी सिखा चुके हैं कि the stock is in up trend और उसके बाद स्टॉक कंसोलिडेट होने लगे तो इसका मतलब क्या है कि स्टॉक एक फ्रेश अपसाइड देने के लिए तैयार है। तो हम लोग ने इसको पिकअप किया 268 के ऊपर और स्टॉक ने हाइज लगाए 275 के, जो कि देखा जाए तो ऑलमोस्ट 3% के प्रॉफिट है इंट्राडे। तो आपको मालूम है दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, if we are getting, if if our target is 5% for the next day और पोजिशनल, और अगर हमको वो 2 से 3% के प्रॉफिट सेम डे दे रहा है तो फिर we will, we will tend to book the profit the very same day. और एक बेहतरीन ट्रेड, एक अच्छा ट्रेड जिसमें कि मुझे लगता है फ्यूचर में भी अच्छा पोटेंशियल है, तो स्टॉक को भी आप डीपली स्टडी करें। स्टॉक दोस्तों जो कि हमने पिकअप किया था और ये स्टॉक मुझे शॉर्ट, मिड और लॉन्ग टर्म तीनों टाइम फ्रेम के लिए काफ़ी बेहतरीन दिखाई पड़ रहा है। स्टॉक का नाम है सीमेंस और हम लोगों ने इसको पिकअप किया था 2960 के आसपास और मुझे लगता है दोस्तों स्टॉक में एक पोटेंशियल बहुत ही सॉलिड है और you know बारह बजकर छः मिनट पे ये स्टॉक हमने पिकअप किया था। Let's see उस समय चार्ट पैटर्न क्या दिखाई पड़ रहा था। तो दोस्तों पहले तो हम लोग सीमेंस के वन डे चार्ट को देखें दोस्तों, तो स्टॉक ने भी recently in the month of September October 3100 के हाइज लगाए थे। 3100 के हाइज लगाने के बाद स्टॉक में प्रॉफिट बुकिंग हुई है। स्टॉक ने एज लो एज 2700 के लोस को टच किया, मतलब ऑलमोस्ट क्लोज टू पंद्रह, पंद्रह परसेंट के आसपास का करेक्शन स्टॉक में ऑलरेडी हो चुका है। अब वहाँ से स्टॉक में स्ट्रेंथ दिखाई पड़ना शुरू हुई है। स्टॉक अपने 20 डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज के भी ऊपर चला गया है। रिसेंटली उसने अपने 20 डे, अ, के 20 डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज का फिर से सपोर्ट लेने की कोशिश करने के बाद आज के दिन स्टॉक अच्छे मोमेंटम में दिखाई पड़ रहा था। सो ओवरऑल स्टॉक का जो चार्ट पैटर्न है काफ़ी स्ट्रॉन्ग दिखाई पड़ रहा है। रिसेंटली अच्छे वॉल्यूम में बाइंग दिखाई पड़ रही है, आर एस आई और भी 60 के ऊपर हो चला है। तो ओवरऑल चार्ट पे स्ट्रेंथ दिखाई पड़ रही है। अगर आप बात करें आज के दिन के इंट्राडे मूव की, तो जब हम लोगों ने स्टॉक को पिकअप किया 12 बजे के आसपास, तो स्टॉक उस समय ट्रेड कर रहा था ट्वेल्व सिक्सटी के, ट्वेंटी नाइन सिक्सटी के आसपास at this point in time. और उस समय स्टॉक में थोड़ा सा कंसोलिडेशन चल रहा था। अप मूव के बाद स्टॉक कंसोलिडेट कर रहा था, तकरीबन एक घंटे स्टॉक ने कंसोलिडेट किया ट्वेंटी नाइन सिक्सटी। फिर इधर स्टॉक ने हाई लगाए ऑलमोस्ट क्लोज टू 2983 और जैसा कि मैंने आपको बताया ये स्टॉक शॉर्ट, मिड और लॉन्ग टर्म तीनों के लिए सॉलिड है। मुझे लगता है दोस्तों ये स्टॉक यहाँ पे रुकेगा नहीं और अपने लाइफ टाइम हाइज 3100 के लेवल्स को जल्दी ही तोड़ेगा। सो इसको स्टडी करें, आ, इसको स्टडी करें, आपको लगता है अगर इसमें पोटेंशियल है तो इस पर बेट कर सकते हैं, क्योंकि स्टॉक में आज के दिन अच्छे वॉल्यूम में पार्टिसिपेशन हुआ है as compare to previous days. So मेरे हिसाब से स्टॉक पे भी आप शॉर्ट टर्म के लिए नज़र रख सकते हैं। दोस्तों एम हमारा है वी शुड बी, जो मेरा पर्स, पर्सनल एम रहता है कि हम मैं मार्केट से कम से कम 10 से 12 परसेंट, पंद्रह परसेंट के रिटर्न्स निकालूं। 15% is, is you know too good.
बारह परसेंट इज़ एवरेज जो कि मैं निकाल ही लेता हूँ, ten percent is the minimum जो कि हम निकालते हैं। बेसिकली एम क्या है, अगर आप हर महीने दस परसेंट का रिटर्न निकाल ले रहे हैं तो आप हर साल अपनी कैपिटल को डबल कर पा रहे हैं। अगर आपकी कैपिटल दस लाख है तो एक साल बाद बीस, उसके बाद चालीस, तो बेसिकली थ्री टू फोर ईयर्स में आप अपनी कैपिटल को फ्रॉम टेन लैक्स टू, मतलब आप गणित लगा लीजिए उस हिसाब से। तो aim is just to make ten percent a month दोस्तों, जो कि एक बहुत ही अचीवेबल टारगेट है। लास्ट स्टॉक दोस्तों, लास्ट ट्रेड जो हमने लिया था वो था टू फिफ्टी फाइव पे। Stock was you know Surya Roshni. हम लोगों ने इसको बाय किया था फोर थर्टी के ऊपर और हमारा टारगेट है फोर फिफ्टी, फोर एटी। मेरे हिसाब से स्टॉक में एक बहुत ही सॉलिड पोटेंशियल मुझे दिखाई पड़ रहा है। ऐसा क्यों दिखाई पड़ रहा है उसको समझते हैं चार्ट पे। तो दोस्तों ये है सूर्य रोशनी का चार्ट। अगर आप इसको देखें तो स्टॉक में एक इसका एक डिमांड जोन है which is close to 400। जैसे स्टॉक 400 के आसपास आता है स्टॉक में आपको बाइंग दिखाई पड़ती है। जैसे स्टॉक फिर से 400 के आसपास आता है, you know at the zone of 400, एक में आपको बाइंग दिखाई पड़ती है। 400 के आसपास कंसोलिडेशन, एक एक्यूमुलेशन दिखाई पड़ता है। जैसे स्टॉक फिर से 400 के प्राइस पे आया कल के दिन, दोस्तों ये सारी चीज़ें आपको ट्रैक रखना पड़ता है। आपको एक, एक अपना एक you know छोटा सा एक रजिस्टर बनाइए या फिर छोटा सा एक एक्सेल बनाइए जहाँ पर आप ये सारी चीज़ें नोट करके रख सकें। आ, हम लोग नोट करके रखते हैं ताकि हम लोग आपको सिखा सकें, हम लोग आपको ट्रेन कर सकें। तो बेसिकली अगर आप खुद से इंडिपेंडेंटली करना चाहते हैं तो फिर ये चीज़ें आपको नोट करके रखनी पड़ेंगी। कौन सा स्टॉक है जिसका डिमांड जोन कहाँ पर है, कौन सा स्टॉक है जो अपने डिमांड जोन के आसपास आता हुआ दिखाई पड़ रहा है। तो दोस्तों कल के दिन स्टॉक 400 के आसपास आया तो ये चीज़ बिल्कुल तय थी कि स्टॉक यहाँ से कभी भी एक पलटी मार सकता है। सो आज के दिन दोस्तों स्टॉक ने पलटी मारना शुरू किया। स्टॉक में काफ़ी स्ट्रेंथ दिखाई पड़ रही थी और पिछले कई दिनों से वॉल्यूम भी you know dry हो रखी थी। तो इसका मतलब क्या है कि गिरावट तो हो रही है लेकिन वॉल्यूम में नहीं हो रही। इसका मतलब क्या है, कभी भी सडन बाउंस बैक आ सकता है। लेकिन स्टॉक को दोस्तों मॉर्निंग में हम लोगों ने पिकअप नहीं किया, इसको हम लोग ने मॉर्निंग में देखा तो अच्छे वॉल्यूम में इसमें बाइंग स्टार्ट हो गई, लेकिन इसको हम लोगों ने पिकअप किया जब ये स्टॉक फिर से कंसोलिडेट करने लगा। सेम थियरी दोस्तों, अगर स्टॉक अपसाइड के बाद कंसोलिडेट करने लगे तो इसका मतलब क्या है, stock is going to rise high. और हम लोग ने स्टॉक को पिकअप किया at the price of 420 at the time of, अगर आप देखें दोस्तों time is right there in front of you, आपके सामने टाइम है। तो हम लोगों ने पिकअप किया इसको 420 के ऊपर स्टॉक में, उसके बाद कोई पीछे मुड़ के नहीं देखा स्टॉक ने, and stock rose as high as 436, जो कि 4% के रिटर्न्स हैं the very same day within 15-20 minutes. तो दोस्तों आई होप आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा और वीडियो भी पसंद आया होगा। In case yes, do smash the like button. अपने कमेंट्स दोस्तों, प्यारे कमेंट्स मुझे डेफिनेटली लिख करके दें। कौन से स्टॉक आपने ट्रेड किया मुझे कमेंट सेक्शन में डेफिनेटली बताइए, या फिर आपने कुछ भी ट्रेड नहीं किया या फिर आपको क्या सीखने को मिल रहा है। Do leave your comments in the comment section. Thank you so very much, bye bye for now.